नमस्कार दोस्तों, मैं सागर कुमार आपका स्वागत करता हूं सेंसिबल के इस नए Hindi daily market analysis video में। चलिए शुरू करते हैं हमारा मार्केट एनालिसिस। सबसे पहले वीकेंड है तो सबसे पहले वीकली एनालिसिस करेंगे, फिर डेली एनालिसिस करेंगे और फिर बात करेंगे इस वीक में मार्केट हमें किस तरह का मोमेंटम दे सकता है और हम किस तरह का हम मार्केट में ट्रेड प्लान कर सकते हैं। तो दोस्तों अभी अगर आप मार्केट में देखेंगे तो लास्ट हम एनालिसिस जो हमने किया था वो एक्सपायरी वाला आई थिंक हमने किया था एनालिसिस। फ्राइडे के लिए मैं एनालिसिस नहीं डाल पाया था, ठीक है। फ्राइडे के एनालिसिस जो एक्सपायरी एनालिसिस था मुझे लगता है बहुत अच्छा काम किया। मैंने आपसे यही कहा था कि अगर मार्केट में आपको अगर बाय ऑप्शन बाय करने के लिए आप सोच रहे हैं तो आपको थोड़ा सा मार्केट में वेट करना पड़ेगा। मार्केट में वेट करने के बाद मार्केट आपको बहुत अच्छा मौका देगा जिसमें आपको बहुत अच्छा मार्केट में मोमेंटम मिलेगा। एक बुलिश साइड पर बहुत प्यारा मोमेंटम मिला। Nifty तो शुरू से ही यही डिसीजन लेके था कि बॉस हमको ऊपर ही जाना है, और आपको मैंने कहा था कि बॉस इस लेवल के ऊपर मार्केट में बहुत स्ट्रांग मोमेंटम आ सकता है और बहुत लास्ट के आज में बहुत तेज़ी का मोमेंटम आया यहाँ से। ये जो मोमेंटम है, इन मोमेंटम के लिए आपको प्ले करना चाहिए अगर आप ऑप्शन बायर हैं तो, ठीक है। अब चलिए हम देखते हैं कि बॉस वीकली एनालिसिस हमें क्या बता रहा है और इस वीक में हम किस तरह का मार्केट में प्लान कर सकते हैं। देखिए ये जो रेजिस्टेंस मैंने आपको आपके लिए बना रखा था, ये रेजिस्टेंस अभी वैसे ही बना हुआ है, ठीक है। तो मैंने कहा था ये जो लेवल है यहाँ पर मार्केट काफ़ी थोड़ा स्ट्रगल कर सकता है, मार्केट थोड़ा वेट कर सकता है। मे बी ऐसा नहीं होगा कि मार्केट यहाँ से बहुत तेज़ी से चला जाए, परंतु बहुत मुझे आ, मतलब ऐसा फील आ रहा है कि मार्केट में, क्योंकि देखिए यहाँ पर मार्केट ने बहुत बार इंतज़ार किया है, ठीक है। इस जगह पर मार्केट ने बहुत बार इंतज़ार किया, बहुत बार इसको ब्रेक करने का ट्राई किया है, तो मार्केट यहाँ पर थोड़ा मे बी इस तरह से इस इस तरह से मोमेंटम मार्केट कर सकता है। तो अभी अगर आप देखेंगे मार्केट अपसाइड पर गया, नीचे आया, फिर अभी एक ब्रेकआउट मार्केट ने दिया, तो मे बी मार्केट थोड़ा सा नीचे आकर इस तरह का मार्केट मोमेंटम कर सकता है, ठीक है। अभी हमें किस तरह का मार्केट में प्लान करना चाहिए मेरे हिसाब से, जब तक कि देखिए ये कोई मतलब ये तय नहीं है या मैं मैं कह दूं कि यार ऐसा ही होगा, मार्केट इस तरह का भी नीचे साइड भी मार्केट आ सकता है, ठीक है, या फिर मार्केट इस तरह का मोमेंटम भी अपसाइड पे कर सकता है, कुछ भी मार्केट में हो सकता है। तो हम प्रिपेयर किस तरह से करेंगे, सिंपल सा मेरे लिए जब मार्केट ये लो क्रॉस मार्केट करेगा, ठीक है, जैसे ही मार्केट लो क्रॉस करे पिछले वीक का, आप यहाँ पर सेल पोजीशन में बैठ जाइए, ठीक है, और तब तक आप सेल पोजीशन में बैठे रहिए जब तक मार्केट आपको खुद ही कह देगा कि यार अब मैं यहाँ से टर्न होने जा रहा हूँ, ठीक है। एक आपके लेवल में आपको बता दूं, देखिए वीकली चार्ट पर हमें ये समझ में आ गया कि मार्केट इस पर्टिकुलर लेवल से, इस पर्टिकुलर जोन से मार्केट एक रिजेक्शन प्लान कर रहा है, ठीक है। Nifty का वीकली चार्ट बहुत परफेक्ट दिखाई दे रहा है अभी, ठीक है। यहाँ से मार्केट नीचे आता है तो बिल्कुल मुझे लगता है कि मार्केट में सेलिंग आ सकती है। तो डेली चार्ट पर अगर मैं चलता हूँ, Nifty का मुझे ये समझ में आ रहा है कि ये आप ये ब्लैक लाइन देख रहे हैं, ये है हंड्रेड डी एम ए, ठीक है, ये हंड्रेड डी एम ए है। मार्केट में भी मुझे ऐसा लगता है कि मार्केट चूंकि यहाँ से रेजिस्टेंस लिया था, नीचे आया, फिर एक मार्केट ने अपसाइड मोमेंटम किया, तो मे बी मार्केट एक हंड्रेड डी एम ए के आसपास तक एक आपको रिट्रेसमेंट दे सकता है, ठीक है। अगर मार्केट ये अपना लो मार्केट क्रॉस करता है तो मार्केट आपको एटलीस्ट हंड्रेड डी एम ए तक एक रिट्रेसमेंट दे सकता है, या फिर ये एक जोन है यहाँ तक मार्केट एक रिट्रेसमेंट दे सकता है जो कि लेवल है सेवनटीन थाउजेंड एट हंड्रेड तक। मुझे ऐसा लगता है मार्केट आना चाहिए अगर मार्केट अपना ये जो बेयरिश मोमेंटम है नीचे और कंटिन्यू करता है तब की बात है, ठीक है।
आ, और चलिए अब मतलब ये तो बात रही हमारे डेली चार्ट पर, ठीक है। 15 मिनट चार्ट पर अगर मैं चलता हूँ तो मुझे यहाँ पर ये समझ में आ रहा है कि मेरे लिए जो बेस्ट सेलिंग लेवल है वो मार्केट जैसे ये लेवल क्रॉस करता है विच इज़ 18,050 के नीचे जैसे ही मार्केट मूव करता है मार्केट में मैं एक सेलिंग पोजीशन बना सकता हूँ। अब मुझे यहाँ पर बाय कहाँ पर करना है, तो बाय करने के लिए जब तक मार्केट 18,200 के ऊपर नहीं निकलेगा, 18,200 के ऊपर जब तक मार्केट नहीं निकलेगा मैं बाय करने के बारे में सोचूंगा भी नहीं। उसका रीज़न सिंपल सा ये है कि देखिए यहाँ पर जिन लोगों ने एक बुलिश पोजीशन बनाई होगी लंबे टाइम के लिए, ठीक है, मार्केट में गैप डाउन ओपनिंग आई, ठीक है, कई लोग जैसे ही मार्केट अपसाइड मूव करने लगा तो लोग अपनी पोजीशन से एग्जिट करना शुरू करेंगे। जैसे ही यहाँ पर मार्केट में उन लोग को कुछ लॉस दिखाई रहा होगा, मान लीजिए माइनस टेन के लॉस दिखाई दे रहा है, जैसे ही मार्केट यहाँ पर कुछ आया तो मार्केट में उनके लॉस ऑलमोस्ट ब्रेक इवन पे आ गए, जीरो पे आ गए, हंड्रेड टू हंड्रेड ऐसे लॉस चलने लगे। तो उनको लगा कि बॉस अभी एग्जिट कर जाओ, ठीक है, बाद में क्या होगा नहीं पता, सबसे पहले अभी एग्जिट करो, हमारा जो लॉस था एटलीस्ट हम ब्रेक इवन पर तो आ गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मार्केट में एक सेलिंग मोमेंटम बहुत तेज़ी से जनरेट होना वाजिब था, ठीक है। तो जब तक कि इस सेलिंग मोमेंटम के ऊपर मार्केट नहीं पहुंचेगा तब तक मेरे लिए मार्केट बुलिश नहीं है। जब इसके ऊपर मार्केट एक price action बनाएगा आपका, तब हम बुलिश प्लान करेंगे, ठीक है। तब उसके पहले मार्केट जैसे eighteen thousand, eighteen thousand zero fifty के नीचे जैसे ही जाता है मैं मार्केट में सेल करना पसंद करूँगा, ठीक है। BankNifty की बात करते हैं। वीकली चार्ट अगर मैं BankNifty का देखता हूं तो BankNifty भी उसी अपने लेवल जहां मैंने कहा था कि हाई जो आ, पहले हमने कहा था कि बॉस मार्केट इस पर्टिकुलर लेवल, ये जो लेवल है यहाँ पर आसपास मार्केट आपको रिजेक्शन दे सकता है, उसी के आसपास ऑलमोस्ट मैं कह लीजिए या फिर अपने ऑल टाइम हाई के आसपास मार्केट थोड़ा सा रिजेक्शन ले रहा है। तो यहाँ से एक देखिए ये अच्छा price action है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि यहाँ से मार्केट नेगेटिव हो गया, ये होना वाजिब है, क्योंकि मैंने आपसे कहा था कि पिछली बार भी मैंने आपसे यही कहा था कि जब जब मार्केट अपने प्रीवियस हाई को क्रॉस करता है, ठीक है, यहाँ पर मार्केट ने एक हाई बनाया, नीचे आया मार्केट, जब ये हाई को क्रॉस करा तो दो वीक मार्केट ने हॉल्ट लिया, फिर मार्केट अपसाइड में ब्रेकआउट दिया, ठीक है। ये जो मार्केट ने चीज़ करी थी, ये पिछला जो हाई था ये लगाया था मार्केट ने, मार्केट अपने हाई के पास पहुंचा, थोड़ा रिट्रेसमेंट दिया, फिर मार्केट ने इस तरह से ब्रेक किया। मार्केट इसी तरह से मूव करता है, तो इसको किसी भी तरह का अभी नेगेटिव लेने की जरूरत नहीं है जब तक मार्केट एक अच्छा खासा रिट्रेसमेंट देता है, उसके बाद ही आप इसको मानेंगे कि हाँ मार्केट अब नेगेटिव हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पर भी अभी ऐसा ही समझ में आ रहा है कि मार्केट ये अपने हाई के आसपास पहुंचा है, नीचे अपसाइड पर गया, यहाँ से मे बी मार्केट थोड़ा सा नीचे आएगा, फिर मार्केट इस तरह का मोमेंटम कर सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर केवल हमें क्या करना है, हमारे लिए तो ये है कि मार्केट जैसे ही अपना लो क्रॉस करेगा, वीकली वीकली चार्ट पर हमारा लो क्रॉस करेगा, हम मार्केट में सेलिंग मोमेंटम में एंट्री हो जाएंगे, मतलब हम मार्केट में सेलिंग पोजीशन में एंट्री ले लेंगे। और जब तक मार्केट मुझे डेली टाइम फ्रेम पर, फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम पर कोई भी ऐसा सिग्नल नहीं देगा कि मैं यहाँ से रिवर्स हो रहा हूँ, तब तक हम मार्केट में अपनी सेलिंग पोजीशन में बने रहेंगे, ठीक है। तो वीकली चार्ट हमें ठीक ठीक मतलब वीकली चार्ट हमें दिखा रहा है कि बस मार्केट उस अपने पर्टिकुलर रेजिस्टेंस से एक रिजेक्शन ले रहा है। तो यहाँ पर भी मार्केट अगर मान लीजिए किसी भी हालांकि BANKNIFTY काफ़ी अच्छा यहाँ से अपने रिट्रेसमेंट के आसपास ही पहुंच चुका है, तो यहाँ से अगर मार्केट मूव करता है तो मे बी 42,000 तक मुझे लगता है कि मार्केट के आने के बहुत अच्छे चांसेस है। तो अभी भी मार्केट में अभी 600 पॉइंट का मोमेंटम मुझे ऐसा लगता है बाकी है अभी, तो वहाँ पर एंट्री करी जा सकती है। बट Nifty जो अगर है वो एक बहुत अच्छा कैंडिडेट लग रहा है एंट्री के लिए, क्योंकि यहाँ पर अभी भी ये जो प्रीवियस जो बुलिश कैंडल है उसके लो को मार्केट, लो के नीचे मार्केट ने क्लोजिंग नहीं दिया है। यहाँ पर बहुत अच्छा मोमेंटम उसके नीचे कर चुका है BANKNIFTY में, परंतु Nifty में काफ़ी स्पेस बाकी है। तो मुझे ऐसा लगता है Nifty एक आइडियल कैंडिडेट है आपकी फ्रेश सेलिंग की एंट्री के लिए, ठीक है। यहाँ पर अगर आप देखें Nifty में 18,200, 18,100 ये एक रेजिस्टेंस की तरह दिखाई दे रहे हैं। और अगर आप Nifty का पीसीआर देखेंगे तो 0.8 के अराउंड दिखाई दे रहा है, ठीक है। वहीं BANKNIFTY का पीसीआर अगर आप देखेंगे तो 0.6 के आसपास दिखाई दे रहा है। तो 0.6 थोड़ा सा ज़्यादा सेलिंग BANKNIFTY में हो चुकी है, वो तो आपको चार्ट पर भी दिखाई दे रहा है, ठीक है। परंतु Nifty में पीसीआर जो है वो 0.8 के आसपास दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर मुझे लगता है कि सेलिंग का थोड़ा सा और स्कोप समझ में आ रहा है, यहाँ पर थोड़ा और मार्केट में सेलिंग आ सकती है Nifty में। तो दोस्तों अगर मैं FII डेटा की बात करता हूँ तो यहाँ पर मुझे ये समझ में आ रहा है कि आप FII डेटा अगर एक्टिविटी देखेंगे तो कॉल्स भी बहुत बड़े क्वांटिटी में बाय करेंगे, पुट्स ऑलमोस्ट थ्री एक्स क्वांटिटी में यहाँ पर बाय करे गए हैं, तो थोड़ा ये भी नेगेटिवनेस दिखा रहा है, प्लस इंडेक्स फ्यूचर का डेटा भी आपको नेगेटिव इंडिकेशन ही दे रहा है। तो दोस्तों कुल मिला के मेरे हिसाब से यहाँ पर मार्केट में एक स्ट्रॉन्ग बेरिश मोमेंटम आपको मिला है, तो मे बी यहाँ पर मार्केट एक अपने रेजिस्टेंस को रिएक्ट कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ से आपको फर्दर डाउनवर्ड मोमेंटम मिल सकता है, तो यहाँ पर एक बेरिश पोजीशन यहाँ पर बनाई जा सकती है, ठीक है। और आ, मार्केट में जब तक कि आपको एक बुलिश इंडिकेशन ना मिले, ठीक है, एक बुलिश price action नहीं दिखाई दे रहा है छोटे टाइम फ्रेम पर, आर्ली टाइम आर्ली टाइम फ्रेम हो गया, डेली टाइम फ्रेम हो गया, तब तक आप बेरिश पोजीशन में रुके रह सकते हैं मार्केट में, ठीक है। तो यहाँ पर इंट्राडे के लिए मुझे ऐसा लगता है 18,050 के नीचे मार्केट में आप सेलिंग कर सकते हैं, और BANKNIFTY में 42,600 के नीचे जैसे ही मार्केट मूव करता है वहाँ पर आप मार्केट में एक फ्रेश सेलिंग पोजीशन बना सकते हैं मार्केट में, ठीक है। तो बेयर कॉल स्प्रेड प्लान कर सकते हैं, बेयर पुट स्प्रेड प्लान किए जा सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर दोनों ही आप प्लान कर सकते हैं, उसे होल्ड कर सकते हैं। हालांकि कॉल स्प्रेड मेरे हिसाब से थोड़ा ज़्यादा सही रहेगा, क्योंकि अगर हम ये अज्यूम करके चल रहे हैं कि मार्केट एक रेजिस्टेंस को रिएक्ट कर रहा है तो बड़ा मोमेंटम नहीं, एटलीस्ट मार्केट में अगर मार्केट वहाँ पर टाइम पास भी करता है, मार्केट अगर अपना समय भी निकालता है तो भी मुझे कॉल स्प्रेड में पैसा मिलेगा। तो दोस्तों ये था अपना Nifty और BANKNIFTY का एनालिसिस। बढ़ते हैं हम लोग dollar के एनालिसिस की तरफ। तो अगर मैं dollar की यहाँ पर बात करूँ तो मार्केट अब भी थोड़ा थोड़ा ये जो ट्रेंड लाइन है उसके नीचे मार्केट ने क्लोजिंग देना शुरू करा है। तो जब मार्केट, अभी भी मैं यही कहूँगा, जब मार्केट 81.6 के नीचे मार्केट ट्रेड करना शुरू करेगा तब मार्केट में आपको और तेज़ी का मोमेंटम नीचे देखने को मिलेगा, क्योंकि जितना ज़्यादा यहाँ पर ये टाइम बिताएगा ना, जितना ज़्यादा यहाँ पर टाइम बिताएगा उतना ईजीली फिर ये 200 अपना ये जो 200 डीएमए है, ठीक है, 200 डीएमए को फिर तोड़ तोड़ के नीचे निकल जाएगा, ठीक है। इसका उतना तो इस वजह से उसका टाइम, इसका टाइम बिताना इतना ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जितना ज़्यादा यहाँ पर टाइम बिताएगा उतना ईजिली ये मार्केट अपने लेवल को, जो इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं उनको तोड़ता हुआ निकल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मेरे हिसाब से अगर आपको करना तो आप कॉल सेल बिंदास यहाँ पर कर सकते हैं जब तक मार्केट में ये स्विंग इंटैक्ट है आपका, ठीक है। ये जो प्रीवियस स्विंग है जब तक इंटैक्ट है मार्केट में तब तक आप अपना कॉल सेल प्लान कर, यहाँ पर कॉल सेलिंग मार्केट कर सकते हैं। जब मार्केट में लो लो क्रॉस करे तब यहाँ पर आप एग्रेसिवली पुट बाय कर सकते हैं, फ्यूचर्स यहाँ पर सेल किए जा सकते हैं, तब आप एग्रेसिव बेरिश पोजीशन यहाँ पर बना सकते हैं, ठीक है। अब जैसे यहाँ पर भी आप देखेंगे ना कि यहाँ पर अगर हम यहाँ पर पुट बाय कर लेते मे बी तो हम अभी ऑलमोस्ट लॉस या ब्रेक इवन के आसपास होते, परंतु अगर यहाँ पर हमने कॉल सेल किए तो मार्केट में हम प्रॉफिट में हैं अभी, ठीक है। तो मार्केट अगर यहाँ पर टाइम स्पेंड भी करता रहेगा तो मुझे कॉल सेलिंग, कॉल जो सोल्ड है मेरे वो मेरे प्रॉफिट देते रहेंगे, ठीक है। तो इस तरह से आप यहाँ पर प्लान कर सकते हैं ट्रेड। तो दोस्तों ये था मेरा Nifty, BANKNIFTY और dollar का एनालिसिस। I hope ये आपको पसंद आएगा। पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करिए, सेंसिबल के हिंदी चैनल करिए सब्सक्राइब, और हमेशा की तरह अपने कैपिटल को बचा के ट्रेड करिए, स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड करिए, हेज के साथ ट्रेड करिए, and have a safe and happy trading with Sensibull. Bye bye.